नमस्कार दोस्तों, आज की क्लास में हम subject code B G D G one seven two के चैप्टर नंबर ट्वेल्व पर चर्चा करेंगे। चैप्टर का नाम होगा कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न। तो देखो, जब हम कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न की बात करते हैं तो ये वर्तमान में एक गंभीर मुद्दों में से एक है। जब हम जेंडर आधारित विभिन्न मुद्दों का अध्ययन करते हैं, उनमें से ये जो मुद्दा है ये बहुत ही ज़्यादा गंभीर प्रवृत्ति का है। जब हम वर्तमान में ये देखते हैं कि बहुत सारी महिलाएँ रोजगार के अवसरों में आगे बढ़ें, आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर हो सकें, वो भी आत्मसम्मान का जीवन जी सकें, तो ऐसे में प्रश्न ये उठता है कि जहाँ पर वो कार्य करने जा रही हैं, जहाँ पर वो रोजगार की तलाश में जा रही हैं, क्या वहाँ पर उन पर सम्मान की भावना से देखा जा रहा है? क्या वहाँ उनके आत्मसम्मान को बनाए रखने के लिए उचित प्रयास किए गए हैं? ऐसे में हम लगातार न्यूज़पेपर्स की हेडलाइंस देखते हैं और न्यूज़ में विभिन्न प्रकार की न्यूज़ देखते हैं कि बहुत सारी कंपनियों में, बहुत सारे वर्किंग प्लेस पर महिलाओं के साथ शोषण होता है। लेकिन प्रश्न ये उठता है कि महिलाओं के साथ ये शोषण क्यों होता है? जैसा कि इस चैप्टर की प्रस्तावना कह भी रही है कि महिलाओं के विरुद्ध जो उत्पीड़न हो रहा है, महिलाओं के विरुद्ध जो हिंसा हो रही है, ये हिंसा यौन संबंधों के लिए कम हो रही है, बल्कि महिलाओं पर पुरुषों की शक्ति प्रदर्शन के लिए ज़्यादा हो रही है। यानी कि महिलाओं के साथ जो यौन शोषण हो रहा है, ये यौन संबंधों के लिए नहीं हो रहा, ये संभोग के लिए नहीं हो रहा है, बल्कि ये तो महिलाओं पर पुरुषों की शक्ति प्रदर्शन के लिए हो रहा है, उसकी अभिव्यक्ति के लिए हो रहा है, महिलाओं को अपने अधीन रखने के लिए हो रहा है, पितृसत्तात्मक समाज को बनाए रखने के लिए हो रहा है। क्योंकि पुरुषों को ये लग रहा है कि महिला पितृसत्तात्मक समाज की जो बेड़ियाँ हैं उसको तोड़ रही है। कह रहा है, प्रस्तावना में लिखा हुआ है कि यौन उत्पीड़न इसलिए नहीं होता कि पुरुष अपनी यौन इच्छा पर नियंत्रण नहीं कर सकता, पुरुष अपने आप पर कंट्रोल नहीं कर सकता, बल्कि वो तो इस आवश्यकता की वजह से होता है ताकि वो स्त्रियों को अपने अधीन रख सके, स्त्रियों पर अपनी शक्ति का प्रयोग कर सके, स्त्रियों को अपने नियंत्रण में रख सके। चाहे आप शिक्षण संस्थाओं में देख लो, कार्यस्थलों पर देख लो, सार्वजनिक स्थलों पर देख लो, हर जगह पर पुरुषों का वर्चस्व है। और पुरुष यही चाहता भी है कि महिलाओं को अपनी हद में रखे और इनको एक सबक सिखाए, और इनको सबक सिखाने के लिए वो एक हथियार के रूप में यौन उत्पीड़न का सहारा लेता है। ऐसे में लगातार जो यौन उत्पीड़न के मामले हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। जैसा कि टाइम्स ऑफ इंडिया के सन 2012 में जो एक सर्वे किया गया था, उस सर्वे की रिपोर्ट ये बताती है कि 10 में से 7 महिलाओं के साथ कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न होता है। उनमें से 90% से अधिक जो महिलाएँ हैं वो पुलिस में शिकायत दर्ज नहीं कराती हैं, क्योंकि उन्हें पता है इसका कोई सॉल्यूशन नहीं निकलने वाला। इसके अलावा वो अपने रोजगार से भी हाथ धो बैठेंगी। तो ऐसे में इस चैप्टर की प्रस्तावना से हमें यह पता चलता है कि कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न कितना गंभीर मुद्दा हो चुका है और जिसके साथ उत्पीड़न हो रहा है वो भी आवाज़ नहीं उठा पा रहा है, क्योंकि ये समस्या समाज की जड़ों में बिल्कुल तरीके से जम चुकी है और इसे उखाड़ फेंकने के लिए एक बहुत बड़ी रेवोल्यूशन की ज़रूरत है। लेकिन इससे पहले कि हम अपनी एक धारणा बनाएं, उससे पहले पहले ये जान लेते हैं कि कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न होता क्या है। तो देखो, कार्यस्थल पर जब हम बात करते हैं कि यौन उत्पीड़न क्या है, तो हम ये कहेंगे कि वर्किंग प्लेस पर यौन उत्पीड़न एक ऐसा आग्रह है, ऐसा अनुचित यौन आग्रह या फिर ऐसा अनुचित यौन आग्रह का किया गया व्यवहार है जो कि निम्नलिखित रूपों में से हो। यानी कि अगर जितनी भी लड़कियाँ खासतौर पर इस ऑडियो लेक्चर को सुन रही हैं तो वो इनमें से अगर किसी भी चीज़ को अपने साथ होते हुए देख रही हैं तो इसके खिलाफ उन्हें आवाज़ उठानी चाहिए। सबसे पहली चीज़ ये है कि अगर कोई भी व्यक्ति उन्हें कार्यस्थल पर शारीरिक संपर्क बनाने के लिए कह रहा है या इस दिशा में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर रहा है तो वो यौन उत्पीड़न के दायरे में आएगा। दूसरी बात यह है कि कोई भी व्यक्ति विपरीत जेंडर का या फिर समान जेंडर का भी आपसे यौन संबंध की मांग कर रहा है या अनुरोध कर रहा है तो यह भी कार्यस्थल पर यौन शोषण के रूप में आएगा। तीसरा, यौन भावना से प्रेरित आप पर टिप्पणियाँ कसी जा रही हैं, व्यंग कसे जा रहे हैं, अश्लील फ़िल्म दिखाई जा रही है या फिर अश्लील साहित्य या अश्लील चित्र दिखाकर आपकी काम वासना को बढ़ावा देने की बात की जा रही है या फिर काम वासना की प्रकृति का कोई भी अनुचित शारीरिक संपर्क आपसे स्थापित करने की बात की जा रही है, मौखिक रूप से आपसे अनुचित व्यवहार किया जा रहा है, तो ये सब यौन उत्पीड़न के मामले में आता है। तो देखो, महिलाओं के साथ अगर जेंडर आधारित भेदभाव हो रहे हैं तो भेदभाव एक अलग चीज़ है, लेकिन यौन उत्पीड़न एक अलग चीज़ है। तो इनमें से अगर कोई भी घटना घट रही है किसी भी महिला के साथ तो वो इसके लिए आवाज़ उठाए। तो कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न क्या है, ये बात आपको पता चल गई। तो कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न की अवधारणा को समझने के लिए दो चीज़ें और हमें समझनी चाहिए। सबसे पहली चीज़, अनुचित का अभिप्राय महिलाओं की दृष्टि से अनुचित होना चाहिए, पुरुषों की दृष्टि से अनुचित नहीं। यानी कि यह ध्यान इस चीज़ पर दिया जाना चाहिए कि किसी का व्यवहार महिलाओं को कैसे प्रभावित कर रहा है, ना कि ये कि मान लो किसी ने आपके साथ कोई दुर्व्यवहार कर दिया, अब वो ना सफाई दे रहा है, यार मैंने ना ये चीज़ ऐसे की थी, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपको कोई चीज़ अनुचित लगी है तो वो फिर अनुचित है, जो इलीगल है वो इलीगल है। अब ये बात ध्यान रखना लेकिन महिलाओं कि महिला का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ पुरुष का ही उसका यौन उत्पीड़न कर रहा होगा, हो सकता है महिला ही महिला का उत्पीड़न कर रही हो, हो सकता है महिला पुरुष का उत्पीड़न कर रही हो, हो सकता है पुरुष पुरुष का उत्पीड़न कर रहा हो। तो ये मत सोचिए कि महिलाओं के साथ ही यौन उत्पीड़न हो रहा है, पुरुषों के साथ भी हो रहा है। हाँ, परसेंटेज जो ज़्यादा है वो स्त्रियों के साथ है। तो पहली चीज़ तो आपको पता चल गई, अनुचित का मतलब क्या होता है, महिलाओं की दृष्टि से जो अनुचित हो उसे अनुचित फिर माना जाएगा। दूसरा, जो भी आपके साथ व्यवहार हुआ है वो यौन प्रकृति का होना चाहिए, तो ही वो यौन उत्पीड़न के केस में आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। उदाहरण के लिए यदि कोई कर्मचारी या उच्च अधिकारी लिंग के आधार पर आपका भेदभाव कर रहा है या आपका प्रमोशन नहीं कर रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये यौन आचरण है, ये यौन उत्पीड़न नहीं माना जाएगा। लेकिन अगर यौन उत्पीड़न के जो आपको ऊपर अभी बताई गई हैं चीज़ें उसके अंतर्गत आए तभी वो चीज़ें यौन प्रकृति की आएंगी। जैसे कि यहाँ पर बॉक्स में बताया गया है कि क्या-क्या चीज़ें यौन उत्पीड़न में आ सकती हैं वर्किंग प्लेस पर। तो सबसे पहले होता है मौखिक यौन उत्पीड़न। मौखिक यौन उत्पीड़न में पता क्या होता है, कोई आपको ना यौन व्यवहार के लिए कहेगा, यौन के लिए डिमांड करेगा आपसे, कामुक या अश्लील टिप्पणी करेगा, इसी प्रकार से अश्लील मजाक भी कर सकता है, अश्लील प्रस्ताव आपके साथ में रख सकता है, आपको गाना गा गा के सुना रहा हो, महिलाओं के लिए अंतरंग मुद्दों पर ऐसे जानबूझ के वो चर्चा करना चाहता हो, या फिर ऐसी टिप्पणी कर रहा हो जैसे उनकी शक्ल, विवाह, गर्भावस्था, तो ये सब चीज़ें जो हैं, या फिर इलीगल फ़ोन कॉल्स आपको कर रहा है, तो ये सब चीज़ें कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न का उदाहरण आती है। मौखिक यौन उत्पीड़न के दायरे में ये केस दर्ज होता है।
दूसरा होता है अवाचिक यौन उत्पीड़न। अब ये क्या होता है? तो देखो, कोई आपको घूर रहा है, बुरी नज़र से देख रहा है, सीटी बजा रहा है, आंख मार रहा है, अश्लील साहित्य दिखा रहा है, अश्लील सामग्री दिखा रहा है, अमर्यादित रूप से शरीर के अंगों को दिखा रहा है आपको, होठ चटका रहा है आपके सामने, हवा में यानी कि फ्लाइंग किस कर रहा है, आंखें मार रहा है, या कोई ऐसी इलीगल एसएमएस भेज रहा है, एमएमएस भेज रहा है, कोई मेल के माध्यम से प्रस्ताव भेज रहा है, तो ये सब क्या है? अवाचिक यौन उत्पीड़न है, यानी कि बोल नहीं रहा है लेकिन इशारेबाजी से चीज़ें सारी हो रही हैं। तीसरा है शारीरिक यौन उत्पीड़न। शारीरिक यौन उत्पीड़न में क्या है कि इलीगल टच देगा वो आपको। हो सकता है एक लड़की ही ऐसा आप एक लड़की के साथ कर रही हो, हो सकता है एक लड़की एक लड़के के साथ कर रही हो, हो सकता है एक लड़का एक लड़की के साथ कर रहा हो, हो सकता है एक लड़का एक लड़के के साथ कर रहा हो। जैसे कि शारीरिक संपर्क की दिशा में वो आगे बढ़ेगा, बेमतलब का टच देगा आपको, पिंच करेगा, रगड़ देगा, या किसी स्त्री के रास्ते को रोकना, उसे किनारे पर ले जाना, छेड़खानी करने का प्रयास, ये सब शारीरिक यौन उत्पीड़न में आते हैं। तो इनमें से कोई सी भी घटना घट रही है तो ये कार्यस्थल पर यानी कि वर्किंग प्लेस पर यौन उत्पीड़न के मामले में आएगी। तो इतनी बात आपको क्लियर हो गई। अब देखो, हम कई बार आवाज़ उठाते हैं लेकिन हमें पता होता नहीं, होता नहीं है कि चीज़ें क्या हैं। तो इसलिए ना ये चैप्टर आपके लिए बड़ा ज़बरदस्त है, जो कि आपको एक एक चीज़ डीपली बताएगा। आगे चैप्टर में कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न के प्रकार बताए गए हैं, यानी कि कार्यस्थल पर जो यौन उत्पीड़न हो रहा है वो हो ही क्यों रहा है। तो देखो, सबसे पहली बात यह है कार्य के बदले सहयोग, क्योंकि बहुत सारे लोगों को प्रमोशन का लालच दिया जाता है, रोजगार का लालच दिया जाता है, वेतन वृद्धि का लालच दिया जाता है और बदले में कहा जाता है कि हमारे साथ यौन संबंध बनाइए। तो रोजगार, वार्षिक वेतन वृद्धि, पदोन्नति के बदले यौन सहयोग को जो है ये कार्य के बदले सहयोग माना जाता है। ऐसे में स्त्री को रोजगार या पदोन्नति, वार्षिक वेतन वृद्धि या ग्रेड पे में वृद्धि या एकेडमिक प्रतिष्ठा या सिफारिश तभी मिलेगी जब वो इस उत्पीड़न को सहन करे। अन्य शब्दों में यौन कार्य के लिए सहमति महिलाएं स्वेच्छा से नहीं देती, उन पे दबाव बनाया जाता है और दबाव की वजह से उन्हें सहमति देना पड़ती है, क्योंकि अगर वो ऐसा नहीं करेंगी तो उन्हें जो रियल में प्रॉफिट मिलना चाहिए वो प्रॉफिट नहीं मिल पाएगा। इसे हम बोलते हैं कार्य के बदले सहयोग। तो इस प्रकार का जो उत्पीड़न है ये 99% केस में होता है, और जो ये इस प्रकार का जो केस होता है इसमें मामले दर्ज करवाए नहीं जाते, ये माना जाता है ये चीज़ें सहमति से हुई हैं। दूसरी चीज़ होती है कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न जो है वो प्रतिशोध की भावना की वजह से होता है। कई बार पता है क्या, कोई कर्मचारी यह है कि वो प्रतिशोध की भावना से यौन संबंध बनाता है। एकेडमिक संस्थाओं में ये विद्यार्थियों को कम अंक देने या फेल कर देने के रूप में भी होता है कि भैया मैं तुम्हें कम नंबर दे दूंगा, फेल कर दूंगा, नहीं तो मेरे साथ यौन संबंध बनाओ। कार्यस्थल पर वार्षिक वेतन वृद्धि के लिए करा जाता है ये, तो ये मोस्टली प्रतिशोध की भावना के लिए किया जाता है। तीसरा होता है विद्वेषपूर्ण कार्य वातावरण, यानी कि जहाँ पर शत्रुतापूर्ण माहौल होगा। तो कार्यस्थल पर जो वातावरण है वो कई बार लैंगिक रूप से भेदभावपूर्ण होने की वजह से भी होता है, जिसकी वजह से कुछ लोगों को लगता है यार हम इस योग्य थे और हमें वो जॉब नहीं मिली, और वो लड़की इस योग्य नहीं थी बल्कि उसे ये जॉब मिल गई। तो इस चक्कर में भी कई बार क्या होता है, बंदा गंदा मजाक शोर से सुनाता है ताकि उसकी बेइज्जती हो जाए। तो कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न के अलग अलग प्रकार हैं। पहला है कार्य के बदले सहयोग, दूसरा है प्रतिशोध की भावना और तीसरा है विद्वेषपूर्ण कार्य वातावरण। अब जैसे कि यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया है, एक एग्जाम्पल में वो यही बता रहे हैं कि दो व्यक्ति होंगे और एक व्यक्ति उसमें से क्या होगा, महिला होगी, एक पुरुष होगा। जो पुरुष होगा वो महिला पर क्या करेगा, फिल्म देखने का दबाव बनाएगा, साथ बैठने का दबाव बनाएगा, डिनर के लिए दबाव बनाएगा और वो कह रहा है कि अगर तुम ऐसा नहीं करोगी तो मैं तुम्हारी पदोन्नति नहीं करूँगा। हालाँकि उसने जब इस चीज़ के लिए आवाज़ उठाई तो उसे उस जगह से निकाल दिया गया। इसी वजह से बहुत सारी महिलाएँ आवाज़ ही नहीं उठा पाती क्योंकि उन्हें उस जगह पर वो न्याय मिल ही नहीं पाता। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न क्या है, कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न के विभिन्न रूप क्या हैं, तो I hope से इस प्रश्न का उत्तर देने में आप सक्षम हैं। अब बात यह आ रही है कि यौन उत्पीड़न के कारण क्या हैं और इसकी विशेषताएँ क्या हैं। तो देखा जाए तो कार्यस्थल पर जो यौन उत्पीड़न है वो कई दशकों से चलता रहा है। जैसे जैसे समाज में आधुनिकता बढ़ी है वैसे वैसे समस्याएँ भी बढ़ी हैं। जब से महिलाएँ अपने घरों से बाहर जाने लगी हैं, बड़ी संख्या में नौकरी करने लगी हैं, तो सार्वजनिक रूप से इसमें ना पुरुषों के आधिपत्य को खतरा हुआ है, पुरुषों के एक अधिकार को खतरा हुआ है, उन्हें रोजगार के अवसर कम मिल रहे हैं। ऐसे में उन्होंने महिलाओं को क्या देखा है कि ये जो पुरुषवादी समाज है वो महिलाओं को एक कामुक वस्तु के रूप में देखने का दावा करता है। तो इसी वजह से वो निजी क्षेत्रों में और सार्वजनिक क्षेत्र में यौन आक्रमण का शिकार कर लेता है। किसका? महिलाओं को। यौन उत्पीड़न महिलाओं के गरिमामय जीवन के अधिकारों की जो जड़ है, उन्हें यात्रा करने, उन्हें काम करने का अधिकार, उन्हें जीने का अधिकार, पढ़ने का अधिकार, इस वातावरण में वो उन पर चोट पहुंचाता है, ना सिर्फ शारीरिक रूप से बल्कि मानसिक रूप से, क्योंकि ये पितृसत्तात्मक समाज चाहता ही नहीं है कि महिलाएँ आगे बढ़े, ऐसा नारीवादियों का कहना है। महिलाओं तथा लड़कियों पर सार्वजनिक सड़कों, सार्वजनिक जगहों, सार्वजनिक वाहनों, निजी कार्यालयों, कार्यस्थल, शिक्षण संस्थाओं में लगातार यौन उत्पीड़न की घटनाएँ बढ़ती ही जा रही हैं। पुरुष तो पुरुष ही रहेंगे ऐसा कहकर महिलाओं को सावधान कर दिया जाता है और उसके लिए कोई एक्शन नहीं लिया जाता। यानी कि जब ऐसी घटनाएँ होती हैं तो ये समाज पता है क्या कहता है, अरे वो तो लड़का है, लड़का ही रहेगा, उसकी तो हरकतें ऐसी रहेंगी, तुम अपने आप को बचाओ। ऐसा क्यों रहेगा भाई, क्यों रहेगा वो? तो ये महिलाओं को ये क्यों लगाना आना चाहिए, अपनी जो सोच की क्षमता है उसे विकसित करनी चाहिए। और जब तक वाई नहीं आएगा ना आपकी जवाब पर, तो तब तक लोग आपका शोषण करते ही रहेंगे। तो प्राय चर्चाओं में यही कहा जाता है कि छेड़छाड़ और छेड़खानी जैसी बातों को महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है। हालाँकि इसकी हल्की व्याख्याएँ करके बताया जाता है, इसे उतना गंभीर मुद्दा समाज में माना ही नहीं जाता। अधिकांश महिलाएँ यौन उत्पीड़न को चुपचाप सह लेती हैं, क्योंकि जिन महिलाओं ने अपने पुरुष उच्च अधिकारी या सहयोगी से ऐसे कार्य करने के विरुद्ध खुलेआम आवाज उठाई तो उसके ना अपोजिट परिणाम ही सामने आए, उन्हें न्याय नहीं मिल पाया। कर्मचारी प्राय इसके विरुद्ध कोई कार्यवाही नहीं कर पाए क्योंकि उन्होंने इसे कोई गंभीर मसला माना ही नहीं है। ये बहुत ही दयनीय स्थिति है, बहुत ही दयनीय स्थिति है। तो कार्यस्थल पर सत्ता की वजह से महिला यौन उत्पीड़न को क्या कर लेती है, चुपचाप से सह लेती है। उसे संगठन में विश्वास नहीं होता कि शिकायत करने पर कार्रवाई होगी। यौन उत्पीड़न से जुड़ा लांछन, क्योंकि जब किसी लड़की को लांछन लगा के कंपनी से निकाल दिया जाता है तो उसे कहीं पर भी नौकरियाँ नहीं मिलती हैं। तो इस वजह से महिला चुपचाप से क्या करती है, यौन उत्पीड़न को सह लेती है। तो आइए अब जानते हैं यौन उत्पीड़न से जुड़े कुछ मिथक और कुछ सच्चाइयाँ, यानी कुछ जो झूठी अफवाहें समाज में फैली हुई हैं अब हम उसको जानेंगे और कुछ यथार्थ यानी कि सच्चाइयों को जानेंगे। तो यौन उत्पीड़न से जो सबसे पहली जो अफवाह है, पहला जो मिथक है, पहला जो झूठ है, वो ये है कि महिलाएँ ना यौन उत्पीड़न में मज़ा लेती हैं। ये बहुत बड़ा झूठ है।
कि महिलाएँ यौन उत्पीड़न में मजा लेती हैं। सच्चाई पता क्या है? सच्चाई यह है कि यौन उत्पीड़न अपमानजनक होता है, भयावह होता है, पीड़ादायक होता है और ये घिनौना होता है हमेशा। दूसरा जो झूठ है सबसे ज़्यादा यौन उत्पीड़न के मामले में वो ये है कि यह तो चूहलबाती करना, जो स्त्रियाँ इसका विरोध करती हैं उनमें विनोद भाव नहीं होता। यानी कि जो स्त्रियाँ विरोध, वैसे तो स्त्रियों को ना यौन उत्पीड़न को स्वीकार कर लेना चाहिए, मतलब ये समाज में झूठ फैला हुआ है कि महिला ना यौन उत्पीड़न को स्वीकार कर लेती हैं, वो मना नहीं करती। जो मना कर देती हैं तो उनमें क्या होता है, उनमें फीलिंग नहीं होती है, ऐसा मान लिया जाता है। जबकि सच्चाई पता है क्या है? सच्चाई यह है कि यौन उत्पीड़न जो हर स्त्री के लिए अनुचित है, उसको ऐसा कोई मजाक नहीं माना जा सकता, ऐसा कोई नुक्स, क्योंकि हर प्रकार का जो यौन उत्पीड़न है वो नुकसान पहुंचाता है। कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न की जो परिभाषा है उसमें फीलिंग बताई गई है, आधार बताए गए हैं और महिलाओं पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है ये चीज़ें बताई गई हैं। इसके अलावा महिलाएँ इस पर शांत रहती हैं तो इसका मतलब यह है कि वो पसंद करते हैं। यानी कि किसी महिला का अगर मान लो यौन उत्पीड़न हो गया और उस महिला ने ना आवाज़ नहीं उठाई तो लोग पता क्या सोच लेते हैं, ये ना पसंद कर रही है इस चीज़ को, एक काम करते हैं लगातार ये चीज़ें चलने दो। जबकि पता है सच्चाई क्या है? सच्चाई है महिलाएँ इसलिए चुप रहती हैं क्योंकि उसकी वजह से उनके ऊपर लांछन लगा दिया जाएगा। अगर वो शिकायत करेंगी तो हो सकता है जिसने उनका उत्पीड़न किया वो उसका इसका बदला ले ले। वो डरती हैं कि उन्हें झूठी ना कहा जाए, क्योंकि समाज ना उनको वो सम्मान नहीं देगा। चौथी सबसे बड़ी जो धारणा है इस समाज की वो ये है कि स्त्रियाँ अगर ना भी कहें ना तो इसका मतलब ना नहीं है, वो हाँ ही कह रही हैं, क्योंकि स्त्रियों को तो ना माना ही नहीं गया है। तो ये, ये तो एक झूठ है। तो ये एक मिथक के रूप में है कि पुरुष अगर एक तरफा पहल कर रहा है तो उसकी नहीं का मतलब नहीं नहीं है, लेकिन सच्चाई ये है कि उसकी नहीं का मतलब नहीं ही है। No means no, no means क्या होता है? नो ही होता है। और जबकि समाज क्या, अरे उसने नहीं कहा ना, अबे भाई वो नहीं नहीं कह रही, वो हाँ ही कह रही है। ये एक बहुत झूठी अफवाह है। पांचवी सबसे बड़ी बात यह है कि यौन उत्पीड़न पुरुषों का प्राकृतिक व्यवहार है और ये कहा जाता है लड़के लड़के होते हैं, लड़का एक शिकारी होता है और स्त्री एक शिकार होती है। जबकि रियलिटी ये है कि पुरुष पैदा होने से पहले ना ये नहीं जानता कि उसे उत्पीड़न कैसे करना है। पुरुष पैदा होने के बाद पुरुष नहीं बनता, ये समाज उसे बनाता है, ये पितृसत्तात्मक समाज उसे बनाता है। अगर पुरुष को ना बचपन से ही माँ बाप सही से सिखाएं उसे, समाज सही से सिखाए उसे, समाज उसे ना अवेयरनेस फैलाए, तो शायद ना वो बंदा ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ना सोसाइटी में सारे पुरुष ऐसे नहीं होते हैं। केवल 20-25% पुरुषों की वजह से ना 75 पुरुष क्या है, बदनाम हैं। महिलाएँ भड़काऊ कपड़े पहनेंगी तो यौन उत्पीड़न हो जाएगा, ऐसा अगली अफवाह समाज में फैली हुई है। तो ऐसा नहीं है। जब हम देखते हैं सच्चाई ये है कि ये पीड़ित पर थोपने का ना पुराना तरीका है कि उन्होंने ऐसे महिलाएँ ऐसे कपड़े पहने होंगे इस वजह से उनके साथ ऐसा हुआ है। लेकिन आप जब घटनाएँ देखोगे तो जो महिलाएँ अच्छे कपड़े पहनती हैं, शालीन कपड़े पहनती हैं, पूरे बदन को ढकने वाले कपड़े पहनती हैं, उनके साथ भी रेप हुआ है। अब बताओ उन्हें किसने उकसा दिया? सातवीं जो सबसे बड़ा झूठ है वो ये है कि अगर महिलाएँ यौन उत्पीड़न की उपेक्षा करें तो ये बंद हो जाएगा। तो ऐसा कुछ नहीं है। बहुत सारे मामले में यौन उत्पीड़न बढ़ जाता है क्योंकि उत्पीड़क को ऐसा लगता है महिला चुप है, इसका अर्थ है वो उसका आनंद उठा रही है। यानी कि ये तो अफवाह है कि महिलाएँ यौन उत्पीड़न को एक बार सह ले तो उसके बाद उसके ऊपर बंद हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। रियलिटी ये है कि उसका फिर से शोषण किया जाता है, बार बार शोषण किया जाता है।
आठवीं बात यह है कि हमेशा जब भी महिला यौन उत्पीड़न के खिलाफ आवाज़ उठाएगी तो ये माना जाता है महिला यौन उत्पीड़न के बारे में हमेशा झूठ बोलती है, क्योंकि कुछ महिलाओं ने जो गलत तरीके से एफआईआर करवाई है, कुछ महिलाओं ने जो अपने उसके यूज़ के लिए ये एफआईआर करवाई है, उसकी वजह से अन्य महिलाएँ भी फंस गई हैं। तो यदि कोई स्त्री शिकायत करती है तो उसके साथ यौन उत्पीड़न हुआ है क्योंकि उसका कुछ दाव पर लगा है, उस पर लालछन लगे हैं और उसे न्याय मिलना चाहिए। यहाँ पर आगे यौन उत्पीड़न पर एक केस स्टडी बताई गई है जो कि सुप्रीम कोर्ट में भी केस गया था। केस का नाम है मानवारी देवी का मामला। देखो मान, अगर देखो ये मानवारी है, शायद ये भानवारी है, तो जो भी है आप समझ लीजिएगा मानवारी है भानवारी, एक स्त्री का नाम है, बस आप ध्यान रखना। तो मानवारी देवी एक स्त्री है जिसने ना एक सोसाइटी थी साथिन सोसाइटी, इसके में कार्य किया था। साथिन सोसाइटी राजस्थान सरकार द्वारा चली जा रही महिला विकास परियोजनाओं में से एक है और उसकी एक कर्मचारी थी कौन, भानवारी देवी। ज़मीनी स्तर पर ये जो एनजीओ थी ये सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में कार्य करती थी और अपने कार्य करने के लिए इस स्त्री को गांव-गांव जाना पड़ता था। और ये जो संस्था थी ये बाल विवाह के लिए लोगों को क्या करती थी, अवेयर करती थी कि बाल विवाह नहीं होने चाहिए। 1992 में भटेरी गांव में एक बाल विवाह हुआ, तो उस बाल विवाह को रोकने के लिए ये लड़की वहाँ पर गई और वहाँ पर क्या हुआ, वहाँ पर इसका बड़े पैमाने पर विरोध किया गया और आगे चलकर इसको सबक सिखाने के लिए लोगों ने इसका गैंगरेप करा, सामूहिक बलात्कार किया, ताकि इस लड़की को क्या करवाया जा सके, इस लड़की से बदला लिया जा सके कि तूने भाई कैसे समाज के खिलाफ आवाज़ उठाई, कैसे बाल विवाह जैसी कुरीति के खिलाफ आवाज़ उठाई, इसलिए उस गांव के लोगों ने उसका सामूहिक बलात्कार करवा दिया सबक सिखाने के लिए। अब देखो ऐसे में महिलाओं के लिए एक आंदोलन का मुद्दा बन गया। ऐसे में एक ना एनजीओ है विशाखा नाम की, तो विशाखा नाम की जो एनजीओ है महिलाओं के लिए वर्क करती है। इसने क्या करा, इसने भानवारी देवी के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दर्ज करवाई। अब क्या हुआ, इस केस को आप विशाखा बनाम सर्वोच्च सरकार मामले से जानते हैं। 1997 में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि कार्यस्थल पर जो यौन उत्पीड़न का मामला है ये अपनी पसंद से व्यापार, नौकरी या व्यवसाय करने के लिए भारतीय महिलाओं को रोकता है, जो कि भारत के मौलिक अधिकार का उल्लंघन है। ऐसे में सरकार को यह चाहिए कि महिलाओं को कार्यस्थल पर सुरक्षा दिलवाई जा सके। इस प्रकार की सुरक्षा इसलिए होनी चाहिए ताकि महिलाएं भी गरिमापूर्ण जीवन जी सकें, एक सम्मानपूर्वक जीवन जी सकें। सर्वोच्च न्यायालय ने एक दिशा निर्देश भी दिया कि महिलाओं के अधिकारों के संरक्षण के लिए कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न के संबंध में जितनी भी चीज़ें हो सके उन सब चीज़ों को लागू किया जा सके, शिकायतकर्ताओं का समाधान किया जा सके। 2013 में आगे चलकर गवर्नमेंट ने यौन उत्पीड़न को एक अपराध घोषित कर दिया और भारतीय दंड संहिता की धारा यानी कि इंडियन पिनल कोड की धारा 354 ए के तहत यौन उत्पीड़न को एक दंडनीय अपराध माना। इसमें सार्वजनिक स्थलों और निजी स्थलों दोनों पर ही यौन अपराध शामिल हैं, यानी कि सड़कों, रेलगाड़ी, बसों पर भी अगर महिलाओं को उत्पीड़न किया जा रहा है तो वो भी धारा तीन सौ चौवन ए के तहत ही केस दर्ज किया जाएगा। इसके साथ साथ सन 2013 में गवर्नमेंट ने जो विशाखा मामले में मामला चल रहा था उसमें एक अधिनियम पारित किया। इस अधिनियम में ये रखा गया कि महिलाओं के यौन उत्पीड़न से संरक्षण करने के लिए बहुत सारी कमेटियां बनाई जाएंगी, सिविल कानून बनाए जाएंगे और उसे जमीनी स्तर पर लागू भी किया जाएगा।
हालाँकि इसके लिए उन्होंने महिलाओं और पुरुषों दोनों को आरोपित माना है। ये नहीं कि ये सिर्फ एक ही जेंडर के लिए हो सकता है कि किसी पुरुष के साथ भी ऐसी घटना हो तो वो घटना को रोकने के लिए भी तुरंत ही प्रयास किए गए हैं। तो अब तक आप इस चैप्टर में ये समझ चुके हैं कि महिला कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न से हम क्या समझते हैं और इससे किस प्रकार से महिलाओं की जो ज़िंदगी है वो पूरी तरीके से प्रभावित होती है। आगे चैप्टर का एक सारांश दिया है। सारांश ये बता रहा है कि यौन उत्पीड़न का मतलब सिर्फ पुरुषों की यौन इच्छा पर नियंत्रण नहीं है, बल्कि ये तो पुरुष की शक्ति समाज में प्रदर्शित करने का एक तरीका बन चुका है। यौन उत्पीड़न क्या है? ये मौखिक भी हो सकता है, शारीरिक भी हो सकता है और इशारेबाजी में भी हो सकता है। कार्यस्थल पर यौन उत्पीड़न सहन करने वाली स्त्रियां चुपचाप इस शर्म को इसलिए सहन कर लेती हैं क्योंकि उन्हें यह डर लगता है कहीं उनकी ये जॉब जो बड़ी मुश्किल से मिली है ये भी ना चली जाए, कहीं उनकी स्वतंत्रता फिर से प्रतिबंधित ना कर दी जाए, कहीं समाज उन्हें दूषित नज़रों से फिर से ना देखे। 2013 में इस सब चीज़ों के लिए क्या हुआ, नियम कानून बने और आईपीसी की धारा में 354 ए जो धारा है वो जोड़ी गई। चैप्टर से जो प्रश्न बनते हैं वो प्रश्न ये बनते हैं कि कार्यस्थल पर महिला कर्मचारियों के यौन उत्पीड़न के प्रभावों की चर्चा कीजिए या विभिन्न प्रकार के यौन उत्पीड़न की व्याख्या कीजिए। I hope so इस चैप्टर से कोई भी प्रश्न आएगा उस प्रश्न का उत्तर देने में आप सक्षम हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर चीज़ें समझ में आ रही हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करना और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करना।